गुड इवनिंग बच्चों। देखो बच्चों, अपने हिस्ट्री के अंदर अंतिम चैप्टर अर्थात जो पंद्रहवा पार्ट है संविधान का निर्माण, यह चैप्टर अपने स्टार्ट कर रखा था और इस चैप्टर की अपने एक क्लास हो चुकी है। फर्स्ट क्लास जो थी उसमें अपने मोटे मोटे तौर पे देखा कि अपने भारत का संविधान किस प्रकार से बना था, किसके द्वारा बनाया गया था, कब बनाया गया था, कितने रुपए खर्च हुए थे, कितने सत्र हुए थे, कितनी मीटिंग्स हुई थी, इन सभी बातों के ऊपर चर्चा अपने फर्स्ट क्लास में कर चुके हैं। आज अपने इसी चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं। आज अपने बात करेंगे भैया, अब अपने जो संविधान सभा थी उस संविधान सभा ने अपने देश का संविधान बनाने के लिए किस प्रकार से कार्य किया, कौन कौन से निर्णयों को लागू किया, कौन कौन सी बातों को ग्रहण किया, कब उद्देश्य प्रस्ताव रखा, किन मुद्दों को लेकर किस प्रकार का निर्णय किया, इन सभी बिंदुओं के ऊपर चर्चा अपने आज की इस क्लास में करेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं भैया। सबसे पहला पॉइंट है अपने संविधान की दृष्टि उद्देश्य प्रस्ताव। देखो सबसे पहले तो आप ये ध्यान रखना, ये उद्देश्य प्रस्ताव है क्या। उद्देश्य प्रस्ताव जो है भैया, वर्तमान समय में अपने जो संविधान की प्रस्तावना है ना, प्रस्तावना आपको सबको पता होगी, आपने देखी होगी, 10-12 लाइन की प्रस्तावना है। हम भारत के लोग, भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व समाजवादी, इस प्रकार से लिखी हुई आती है। आप अपनी किताब के फर्स्ट पेज पे देख लेना, वहां पे भी आपको मिल जाएगी। तो जो भारत का जो संविधान है उस संविधान की जो प्रस्तावना है उसी प्रस्तावना को कहते हैं उद्देश्य प्रस्ताव। और प्रस्तावना है क्या, या दूसरे शब्दों में प्रश्न पूछ ले उद्देश्य प्रस्ताव क्या है, मतलब अपने संविधान का जो मोटा मोटा सार है, मतलब जैसे मान लो कोई इतनी बड़ी कोई आपके सामने कविता आ गई, कोई कहानी आ गई, और फिर आपको पूछते इसका सार क्या है, संक्षेप में बताओ, तो उद्देश्य प्रस्ताव क्या है, अपने संविधान का सार है एक प्रकार से। अपने संविधान में क्या कहा गया है उनको संक्षेप में किसमें बताया गया है, अपने उद्देश्य प्रस्तावना, उद्देश्य प्रस्ताव में बताया गया है। और उद्देश्य प्रस्ताव को ही क्या कहते हैं, प्रस्तावना कहते हैं। अब देखो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछते हैं भैया, पहला क्वेश्चन तो ये आता है उद्देश्य प्रस्ताव कब और किसके द्वारा रखा गया। तो देखो उद्देश्य प्रस्ताव जो है वो 13 दिसंबर, देखो यहां पर मैंने कई जगह अंडरलाइन करके लाल पेन से, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे हुए हैं, ये ध्यान रखना। तो उद्देश्य प्रस्ताव किसने रखा था भैया, 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे उसने संविधान सभा के सामने क्या रखा था, उद्देश्य प्रस्ताव रखा था कि अपने संविधान के निर्माण का उद्देश्य क्या है, उसका मूल सार क्या है, वो किसने रखा था, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। और डेट ध्यान रखना 13 दिसंबर 1946 को। क्लियर है। अब ये है क्या, इसमें संविधान के मूल आदर्श या रूपरेखा थी, मतलब उद्देश्य प्रस्ताव में क्या है, संविधान के मूल आदर्श है, उसकी रूपरेखा है, उसका खाका है एक प्रकार से अपने कहे तो। मूल आदर्श में क्या कहा गया है, इसमें कहा गया है कि भारत एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य है।
कि भारत को क्या घोषित किया जाएगा? एक संप्रभु स्वतंत्र, मतलब जो किसी के दबाव में नहीं है, स्वतंत्र होकर डिसीजन करता है। गणराज्य, गणराज्य का मतलब जहां का राष्ट्राध्यक्ष जो है वो निर्वाचित होता है जनता द्वारा, उसको बोलते हैं गणराज्य। ठीक है, तो पहली लाइन तो क्या कहेगी? स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य घोषित किया और नागरिक जो है भारत के, उनको न्याय, समानता और स्वतंत्रता का क्या दिया गया? आश्वासन दिया गया कि सभी लोगों के साथ में न्याय होगा, बिना किसी जाति, बिना किसी धर्म, बिना किसी भेदभाव के सभी लोगों को समान रूप से न्याय, समान रूप से स्वतंत्रता और समानता का व्यवहार किया जाएगा। ये क्वेश्चन आया हुआ है ध्यान एग्जाम में। क्वेश्चन पूछा था उद्देश्य प्रस्ताव का मूल सार क्या है या उद्देश्य प्रस्ताव के मूल आदर्श क्या है, ये तीन। ठीक है, दो बातें हो गई। तीसरी बात इसमें कही गई थी कि जो अल्पसंख्यक लोग हैं, अल्पसंख्यक का मतलब जो संख्या में क्या है भी या कम है। जैसे अपने भारत की बात कर ले तो भारत में हिंदू के बाद में हिंदू तो बहुसंख्यक हो गए, फिर मुस्लिम है, सिख है, ईसाई है, जैन है, ये कैसे है? अल्पसंख्यक है। अल्पसंख्यक के पिछड़े वर्ग के लोग, जनजातीय क्षेत्रों के लोग जो है उनकी क्या की जाएगी? रक्षा की जाएगी। ये बात भी किसमें कही गई? उद्देश्य प्रस्ताव में। और उद्देश्य प्रस्ताव किसने रखा? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 13 दिसंबर 1946 को। क्लियर है? अब पंडित जवाहरलाल नेहरू ने एक बात कही थी, कई लोगों ने कहा कि हम तो दूसरे देशों की नकल कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्व, ये नारे भैया फ्रांस की क्रांति के समय के हैं। अमेरिका में भी ऐसी बातें हो चुकी है, अमेरिका क्रांति के समय भी, रूस की क्रांति के समय भी हो चुकी है। तो कई लोगों ने कहा कि आप तो दूसरों की नकल कर रहे हो। तब पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, एक बात कही थी कि हम सिर्फ नकल करने वाले नहीं है, हम नकल तो कर ही कर रहे हैं, साथ ही साथ में भारत में शासन की जो व्यवस्था स्थापित होगी वह हमारे लोगों के अनुरूप और स्वीकार्य होगी। मतलब हम चाहे दूसरे देशों की कितनी भी नकल कर ले, लेकिन हम जो भी नकल करेंगे ना वो जनता की राय के अनुसार होगी। समझ रहे हो? मतलब आपने किसी देश से कौन सी कोई सिस्टम अपना लिया, किसी देश से किसी बात को ग्रहण कर ली, लेकिन वो हमारी जनता स्वीकार करेगी तो ही हम उसको संविधान में ऐड करेंगे, अन्यथा नहीं करेंगे। तो ये क्या था भैया अपने संविधान का उद्देश्य प्रस्ताव। अब यहां पर लोगों की कई इच्छाएं प्रकट हुई, लोगों ने कई राय विचार दिए। देखो इसी समय भैया एक पार्टी थी अपने कम्युनिस्ट पार्टी, जानते हो आप सब लोग। कम्युनिस्ट पार्टी का एक सदस्य था, इसका नाम था सोमनाथ लाहिड़ी। इसने कहा कि संविधान सभा जो है वो किसकी बनाई हुई है? अंग्रेजों की बनाई हुई है। भाई संविधान सभा का गठन कब हुआ था? आजादी से पहले हुआ था। आजादी से पहले भारत पे किसका अधिकार था? अंग्रेजों का अधिकार था। तो इसने कहा कि ये संविधान सभा जो है वो किसकी बनाई हुई है? अंग्रेजों की बनाई हुई है, इसलिए हम तो अंग्रेजों के पद के अनुसार चल रहे हैं, अंग्रेज जैसा चाह रहे थे वैसा हम कर रहे हैं। इस प्रकार की बात कही थी। देखो अंग्रेजों की बनाई हुई है, वह अंग्रेजों की योजना को साकार करने का काम कर रही है। मतलब सोमनाथ लाहिड़ी ने कहा कि ये संविधान सभा जो है वो किसकी बनाई हुई है? अंग्रेजों की बनाई हुई है। और ये संविधान सभा क्या कर रही है? अंग्रेजों के सपनों को या अंग्रेजों की जो योजना थी उसको साकार करने का काम कर रही है। ऐसी बात कही थी। देखो, तब नेहरू ने कहा था कि संविधान सभा के गठन में अंग्रेजों का हाथ था, लेकिन अब इसके पास जनता की क्या है? ताकत है। सोमनाथ लाहिड़ी को जवाब देते हुए जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि हाँ, आपकी बात सही है, संविधान सभा अंग्रेजों के द्वारा बनाई गई थी, लेकिन अब जो संविधान बनेगा ना, उस संविधान के पीछे किसका हाथ होगा? जनता का हाथ होगा, हमारे देश की जनता का हाथ होगा, भारत के लोगों का हाथ होगा। अब यहां पर अंग्रेजों का किसी प्रकार से कोई लेन देन नहीं है। संविधान सभा उन लोगों की आकांक्षाओं की अभिव्यक्ति का साधन है जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में क्या किया था, भाग लिया था। कि ये जो संविधान सभा है ये केवल अंग्रेजों की नहीं है, ये उन लोगों की अभिव्यक्ति का साधन है, एक प्रकार से उन लोगों की देन है जिन्होंने भारत की आजादी के अंदर कंधे से कंधा लड़ाकर अंग्रेजों के साथ में क्या किया था, मुकाबला किया था। नेहरू ने कहा कि ब्रिटिश सरकार ने 1909, 1919, 1935 के अधिनियम, ये तीन अधिनियम भी है, यहाँ पर आपके बुक में डिटेल से नहीं दिया हुआ है, इसलिए इनकी चर्चा अपने डिटेल से करेंगे भी नहीं, लेकिन मोटा मोटा आपको बता दूं, देखो 1909 के अधिनियम के द्वारा तो फर्तक निर्वाचन की बात कही गई थी मुसलमानों के लिए। उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम है, इस अधिनियम के द्वारा भैया केंद्र में द्वैत शासन लागू किया गया था। 1935 का जो अधिनियम है उसके द्वारा प्रांतों में द्वैत शासन लागू किया गया था, लेकिन अपने सिलेबस में इनकी डिटेल से चर्चा नहीं है। ये क्यों आया है? ये इसलिए आया है क्योंकि देखो यहां पे क्या कर रहे हैं, नेहरू ने कहा कि ब्रिटिश सरकार ने 1909, 1919, 1935 के अधिनियम बिना जनता की हिस्सेदारी के पारित कर दिए थे। ठीक है, मतलब ये तीनों अधिनियम अंग्रेजों के द्वारा पारित किए गए थे और जनता से किसी प्रकार का कोई विचार विमर्श नहीं किया। मगर संविधान सभा द्वारा जो संविधान बनाया जाएगा उसमें जनता का सहयोग लिया जाएगा, जनता की हिस्सेदारी होगी, जनता की राय होगी, जनता से विचार विमर्श किया जाएगा, जनता से मशवरा लिया जाएगा। ऐसी बात कही थी किसने? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। आगे देखो भैया, अगला पॉइंट आता है अपने अंतरिम सरकार। देखो यहां पर आपके एक दो छोटे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कई बार, ठीक है, कि अंतरिम सरकार क्या थी। पहले तो ये ध्यान रखो अंतरिम सरकार कहते किसको है। देखो भैया, अपने देश का संविधान नहीं बना था, मतलब जब तक अपने देश का संविधान नहीं बना था, संविधान बनने से पहले अपने देश की जो शासन व्यवस्था है उसको चलाने के लिए जो सरकार गठित की गई थी उसी का क्या नाम था? अंतरिम सरकार। ठीक है, इस सरकार में भैया टोटल कितने सदस्य थे? चौदह सदस्य थे। पहला क्वेश्चन तो ये ध्यान रखना है। इसका गठन कब हुआ था? दो सितंबर उन्नीस सौ को हुआ था। इसका अध्यक्ष जो था वो कौन था? भारत का गवर्नर जनरल। और उपाध्यक्ष किसको बनाया गया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू को। ठीक है, अगला यहाँ पे कई बार क्वेश्चन पूछता है कि इसमें जो चौदह सदस्य थे उनमें से मुस्लिम लीग के सदस्य कितने थे? तो मुस्लिम लीग के सदस्यों की संख्या कितनी थी? पांच थी। पांच सदस्य बने थे अपने गजनफर अली खान, लियाकत अली, आसफ अली, इस प्रकार से आई चुंदरीकर। पांच सदस्य कौन थे? मुस्लिम लीग के थे। क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं भैया, अधिकारों का निर्णय। कि अब बात यह आई कि साहब संविधान तो बना रहे हैं, लेकिन संविधान में किसको ज्यादा अधिकार दे, किसको कम अधिकार दे, जो गरीब लोग हैं उनके साथ में क्या किया जाए, जो दलित है उनके साथ में क्या किया जाए, जो अल्पसंख्यक है उनके लिए क्या किया जाए, जो पिछड़े हैं उनके लिए क्या किया जाए, किसको ज्यादा अधिकार दे, किसको कम अधिकार दे, किसको दे किसको नहीं दे, इन सारी बातों पर भी क्या हुई, बहस हुई। देखो अधिकारों का निर्धारण कैसे हो, अल्पसंख्यकों के क्या अधिकार हो, यह सवाल सबसे ज्यादा उठ रहा था कि अधिकार जो है उनका निर्धारण कैसे किया जाए, कौन कौन से अधिकार दिए जाए और जो अल्पसंख्यक है उनके अधिकार कौन कौन से हो, इस बात को लेकर भैया सारे चुप हो गए। क्यों? क्योंकि इसका ऐसा उत्तर किसी के पास नहीं था जिससे पूरी संविधान सभा क्या हो, सहमत हो। सभी लोग अलग अलग राय दे रहे थे। मैंने राय दी थी, मेरे से संविधान सभा के पांच सदस्य सहमत थे, बाकी नहीं थे। दूसरे ने राय दी, उससे दस सदस्य सहमत थे, बाकी नहीं थे। मतलब किसी के पास भी ऐसा आंसर नहीं था जिससे सभी लोगों को क्या किया जा सके, संतुष्ट किया जाए। उसी समय भैया 27 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मद्रास के थे एक व्यक्ति जिनका नाम था बी पोकर बहादुर। संविधान सभा में बी पोकर बहादुर ने फर्तक निर्वाचिका की मांग की। इन्होंने कहा कि जिस प्रकार से अंग्रेजों ने फर्तक निर्वाचन किया था ना, उसी प्रकार से हमें भी क्या कर देना चाहिए, अल्पसंख्यक है जो अल्पसंख्यक है ना, उनके लिए फर्तक निर्वाचन की बात कर देनी चाहिए। ये लो साहब, ये बात कहते ही सारे के सारे लोग क्या हो गए, आग बबूला हो गए। क्यों? क्योंकि अंग्रेजों ने पहले बंटवारा कर दिया था, अब वापस आप भारत बनाए, उस भारत के भी फर्तक निर्वाचन के आधार पर क्या कर रहे हो, बंटवारा कर रहे हो। तो गोविंद वल्लभ पंत है, गोविंद वल्लभ पंत ने कहा कि यह प्रस्ताव जो है वो राष्ट्र के लिए नहीं बल्कि अल्पसंख्यकों के लिए भी क्या है, खतरनाक है, इसलिए इस प्रस्ताव को लागू नहीं किया जा सकता। कौन से प्रस्ताव को? फर्तक निर्वाचन को, कि किसी भी हालत में फर्तक निर्वाचन नहीं होगा, सभी व्यक्तियों का एक साथ चुनाव होगा, अलग से चुनाव किसी भी आधार पर नहीं होंगे, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, किसी भी जाति का हो, किसी भी संप्रदाय का हो। इसी समय भैया सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, उन्होंने भी कहा था कि फर्तक निर्वाचिका एक क्या है, विष है, एक जहर है जो हमारे देश की राजनीति में क्या हो चुकी है, समा चुकी है। इसने कहा था कि यह फर्तक निर्वाचिका जो है वो एक जहर के समान है जो हमारी राजनीति में समा चुकी है। क्यों? क्योंकि अंग्रेजों ने यह सिस्टम कब लागू कर दिया था, उन्नीस सौ नौ के अधिनियम के द्वारा।
आगे देखो, अगर तुम देश में शांति चाहते हो तो इसे फौरन क्या कर दो, छोड़ दो। किसने कहा था? वल्लभ भाई पटेल ने। ये सारे क्वेश्चन है भैया, ध्यान रखना। आपको सीधा का सीधा ये पंक्ति दे देगा, खत्म दे देगा और पूछ लेगा यह पंक्ति किसने कही थी, ठीक है। इसके बाद में भैया अंग्रेज अंग्रेज तो चले गए पर जाते जाते शरारत का बीज बो गए, ये बात भी किसने कही थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। शरारत का बीज कौन सा? यही फर्तक निर्वाचिका वाला, पटेल ने कही थी ये बात। ध्यान रखना आपको कि अंग्रेज तो चले गए लेकिन जाते जाते शरारत का बीज बो गए, यह कथन किसने कहा था? ओके। इसी समय भी जो मुसलमान थे जिनके लिए फर्तक निर्वाचन की बात चल रही थी कि इनको फर्तक निर्वाचन दिया जाए, उन मुसलमानों में से कुछ लोग तो ऐसे थे जो ये चाहते थे कि हाँ हमको फर्तक निर्वाचन दिया जाए, लेकिन कुछ मुसलमान ऐसे भी थे जो ये नहीं चाहते थे। क्यों? क्योंकि उनका ये मानना था कि फर्तक निर्वाचन से क्या होगा, देश के दो हिस्से हो जाएंगे, समाज दो भागों में बट जाएगा। अर्थात सभी मुसलमान जो है वो फर्तक निर्वाचन के पक्ष में नहीं थे। उनमें से एक, सभी मुसलमान फर्तक निर्वाचन की मांग के समर्थन में नहीं थे। बेगम एजाज रसूल, ध्यान रखना भैया, बेगम एजाज रसूल, इन्होंने कहा कि फर्तक निर्वाचन जो है वो क्या होगा, देश के लिए आत्मघाती साबित होगा। क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि निम्न में से किस मुसलमान के द्वारा, या ये पूछ ले कि फर्तक निर्वाचन जो है वो आत्मघाती साबित होगा, यह कथन किस मुसलमान के द्वारा कहा गया है या यह कथन किसका है, ठीक है। इसी समय भैया किसान आंदोलन और समाजवादी सोच के एक नेता थे जिनका नाम था एनजी रंगा। ये सब कुछ देख रहे थे। इन्होंने कहा साहब आप अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक कर रहे हो कब से, मुझे ये तो बताओ अल्पसंख्यक है कौन है? किसने कहा था? एनजी रंगा ने कहा कि अल्पसंख्यक शब्द की व्याख्या आर्थिक स्तर के आधार पर होनी चाहिए। इन्होंने ये कहा कि अल्पसंख्यक उसको मत मानो जिसकी संख्या कम है, कम होने से कुछ नहीं होता। अल्पसंख्यक का दर्जा उस व्यक्ति को दो जो वाकई में गरीब है, जो वाकई में पिछड़ा हुआ है, जिसके पास में खाने के लिए अनाज नहीं है, जिसके पास में पहनने के लिए कपड़ा नहीं है, रहने के लिए मकान नहीं है। ये किसने कहा था? एनजी रंगा ने कहा था। भाई अल्पसंख्यक का मतलब क्या हो गया? जो संख्या में कम है। तो संख्या में कम होने का मतलब ये थोड़ी कि वो गरीब हो गया, वो पिछड़ा हुआ हो गया। इसने कहा कि अल्पसंख्यक जो है ना, अल्पसंख्यक उनको मानो जो वाकई में क्या है, दलित है। असली अल्पसंख्यक दबे कुचले गरीब लोग हैं। किसने कहा था? एनजी रंगा ने कहा था कि हिंदू या मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध ये अल्पसंख्यक नहीं है। असली जो अल्पसंख्यक है ना वो कौन है? दबे कुचले पिछड़े दलित ये दबे कुचले लोग हैं, गरीब लोग हैं, पिछड़े हुए लोग हैं। अगर कुछ करना है तो उनके लिए करो।
इसी समय भैया जो भीमराव अंबेडकर थे, जिन्हें अपने दलितों का मसीहा, संविधान का पिता कहते हैं, इन्होंने भी भैया बंटवारे के बाद में जो फर्तक निर्वाचिका की मांग थी वो इन्होंने भी छोड़ दी। इन्होंने भी कहा था कि संपूर्ण देश जो है वो क्या होना चाहिए, एक होना चाहिए। यही भीमराव अंबेडकर जो थे, इन्होंने उन्नीस सौ इकतीस बत्तीस में जो गोलमेज सम्मेलन हुए थे उस समय दलितों के लिए फर्तक निर्वाचन की मांग की थी, लेकिन जब देश का बंटवारा हो गया तो इन्होंने भी फर्तक निर्वाचन की मांग को छोड़ दिया। ये थी भैया अपने आज की क्लास। अब इस चैप्टर की अपने एक या दो क्लास होगी, यह चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा। Okay, that's.